नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त आज आप सभी के लिए ककड़ी के फ़ायदों को लेकर के आया हूँ। दोस्तों, ककड़ी के फ़ायदों से जुड़ी हुई जानकारियों को लेकर के। ककड़ी का स्वभाव ठंडा होता है। यह एक क्षार प्रधान फल है। इसमें सोडियम भी पाया जाता है, जिसकी सहायता से शरीर में लौह तत्व पहुँचते हैं और पेशियाँ लचीली बनती हैं। शीतल होने के कारण यह तृष्णानाशक होता है, साथ ही अम्लपित्त भी भगाती है। ये ककड़ी खाने से पेशाब की जलन दूर होती है। मूत्र स्राव, ककड़ी का रस लेने से मूत्र अधिक बनता है तथा मूत्र अधिक मात्रा में आता है। गर्मी से होने वाले पेशाब के कष्ट में ककड़ी काटकर शक्कर डालें, फिर उस पर नींबू निचोड़ कर खाएं, आपको लाभ होगा। शराब का नशा ककड़ी खाने से उतर जाता है। अगर चेहरे की त्वचा चिकनी हो तो तर ककड़ी या खीरा रगड़ें, फिर पानी से धोएं, चेहरे की चिकनाई दूर हो जाएगी। ककड़ी भारी और पेट में गैस पैदा करने वाली होती है। पायरिया अगर आपको है तो ककड़ी खाइए, इसका रस पीने से लाभ होगा आपको। आँखों के काले घेरे यानी कि डार्क सर्कल अगर आपको है तो ककड़ी का रस सुरक्षित तरीके से सूखी, गहरी और मृत त्वचा कोशिकाओं को हटाता है। आँखों के नीचे की त्वचा अति संवेदनशील होती है। आयु, वातावरण और तनावयुक्त जीवन शैली से बहुत से नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं, जिससे कई संवेदनशील क्षेत्र में सूखापन और पिगमेंटेशन बढ़ता है। आँखों के आसपास जहां कहीं भी काले घेरे हों उन पर ककड़ी का रस नित्य तीन बार लगाएं। सावधानी रखें कि रस आंखों में नहीं जाए। ककड़ी नित्य लंबे समय तक खाएं, आंखों के काले घेरे ठीक हो जाएंगे। वृक्क, गाजर व ककड़ी, ककड़ी और शलजम का रस पीने से वृक्क रोग ठीक हो जाते हैं। अगर दाग धब्बे हैं तो ककड़ी का रस त्वचा का रंग साफ करता है। चेहरे पर दाग, तांबे के रंग के धब्बे, मुहासे हों तो नित्य ककड़ी का एक गिलास रस पीजिए, ठीक हो जाएगा। केशवर्धक, ककड़ी में सिलिकॉन और सल्फर अधिक मात्रा में मिलते हैं जो बालों को बढ़ाते हैं। ककड़ी के रस से बालों को धोएं। ककड़ी, गाजर, सलाद और पालक सबको मिलाकर रस पीने से बाल बढ़ते हैं। यदि ये सब उपलब्ध नहीं हो तो जो मिले वे ही मिलाकर रस बना लें। इससे नाखून गिरना भी बंद हो जाता है। वात, यूरिक अम्ल शरीर में अधिक होने से वात रोग हो तो ककड़ी और गाजर का रस आधा आधा गिलास मिलाकर पीने से लाभ होता है। केवल ककड़ी का रस भी पी सकते हैं आप। रक्तचाप, ककड़ी में पोटेशियम तत्व बहुत मिलते हैं। ककड़ी का रस उच्च एवं निम्न दोनों रक्तचापों में पीना लाभदायक है। ककड़ी छिलके सहित कच्ची ही खानी चाहिए। ककड़ी पर नमक न डालें। ककड़ी खाने से पाचन क्रिया अच्छी रहती है। तो ये था आज आप सभी के लिए ककड़ी से जुड़े हुए फ़ायदों से रिलेटेड हमारा वॉइस ओवर। दोस्तों, अगली बार आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।